Hello everyone, welcome to this channel. तो यहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं SHM और वेव्स के जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं JEE Main 2021, JEE Main 2021 में जो अगस्त सितंबर वाला अटेम्प्ट था, अगस्त सितंबर वाला, उसमें जितने भी सवाल आए हैं SHM और वेव के, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे पूरा स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इस सवाल को अटेम्प्ट करना है और लास्ट तक आंसर निकाल के मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो पहला सवाल हमारे पास आता है, ये ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त के इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया था। दो वेव हैं simultaneously passing through string and equations are this. तो ये वेव की इक्वेशंस हैं, a one sine k x minus k v t और वाई टू की जो वैल्यू है a two sine k x minus k v t plus x naught. Given that the amplitudes a1 and a2 are 12 and 5 and x naught is 3.5, wave number is 2 pi, find the amplitude of resulting wave. तो दो वेव यदि सुपर इंपोज होती हैं, इंटरफियर करती हैं, तो उनके रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड का फॉर्मूला हम जानते हैं क्या होता है, a one square plus a two square plus two a one a two cos delta phi का अंडर रूट। यहाँ पर लिख देता हूं, घबराइए मत। तो यहाँ पे देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। तो पहले इस वेव की इक्वेशन को आप लिख लीजिए, y1 is equals to a1 sin of k को मल्टीप्लाई कर दीजिए, so kx minus k v t, और दूसरी इक्वेशन हमारे पास है y2 is equals to a2 sin of kx minus k v t plus kx naught। ये जो क्वांटिटी है साइन के अंदर की, या कॉस यहाँ पे होता है तो उसके अंदर की जो क्वांटिटी है उसे फेज कहा जाता है। तो इसका फेज जो है वो फाई वन के बराबर है, इसका फेज जो है फाई टू के बराबर है। इनके फेज का जो डिफरेंस है उसे डेल्टा फाई या फाई कहा जाता है। इसका मतलब है कि phi two minus phi one. तो ये आपको मिल जाएगा, इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो आपको मिल जाता है के एक्स not के बराबर फेज का डिफरेंस इन दोनों वेव्स के बीच में। वैल्यूज यहाँ पे रखिए, के को लिख सकता हूं मैं, it's two pi per centimetre, two pi. X naught की जो वैल्यू है, एक्स not की वैल्यू है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो आपको ये मिल जाता है सेवन पाई के बराबर। सेवन पाई के बराबर आपको फेज का डिफरेंस इनमें मिल जाता है। अब इन दोनों वेव्स को जो सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, सेम इनकी फ्रीक्वेंसी है, इनको जब सुपर इंपोज किया जाता है तो इनका जो रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड होता है, ए रिजल्टेंट, उसका फॉर्मूला होता है a one square plus a two square plus two a one a two cos delta phi. ये फॉर्मूला हमारे पास होता है। यहाँ पे सारी वैल्यूज जो है आप पुट करना स्टार्ट कीजिए। उसके बाद मैं दूसरा तरीका बताऊंगा जो काफी ज्यादा छोटा है, इतनी स्टेप्स के अलावा हम एक स्टेप में ही ये सॉल्व कर पाएंगे। तो यहां से आपको मिलेगा a twelve square which is one forty four plus twenty five plus two into twelve into five into cos seven pi is minus one का अंडर रूट।
तो ये 144 प्लस 25 और ये बारह पंच साठ दूनी एक सौ बीस माइनस वन ट्वेंटी, सो 144 और प्लस 25 माइनस ऑफ 120 का अंडर रूट आपको मिलेगा। सॉल्व करिए इसे। सो ये 20 और ये 44, सो ये 24 आपको मिलने वाला है। 24 plus 25 is equal to 49, 49 का अंडर रूट आ जाएगा आपके पास 7 millimetre. 7 millimetre will be the resultant amplitude. तो यहाँ पे देखिए हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 7 मिलीमीटर के बराबर। अब इस सवाल को इस फॉर्मूले से ना करके मैं सॉल्व करना चाहता हूं फेजर की सहायता से। फेजर क्या होता है? जो ये वेव है उस वेव का जितना एम्पलीट्यूड है उस एम्पलीट्यूड की लेंथ के बराबर, एम्पलीट्यूड की लेंथ के बराबर आप एक वेक्टर बनाइए, एक वेक्टर बनाइए। तो मैंने यहाँ पे एक वेक्टर बना दिया जिसका लेंथ है ए वन के बराबर, विच इज 12 मिलीमीटर। हॉरिजॉन्टल बना सकते हैं आप, हॉरिजॉन्टल बना सकते हैं जिसमें के एक्स माइनस ओमेगा टी के साथ कुछ नहीं हो, उसको आप हॉरिजॉन्टल से हॉरिजॉन्टल लाइन के अलोंग बना सकते हैं। अब ये जो है y two is equal to this, ये जो दूसरी वेव है इसका एम्पलीट्यूड के लेंथ के बराबर एक दूसरा वेक्टर आप बनाएंगे जो पहले वेक्टर के साथ के एक्स नॉट के बराबर एंगल बनाता है। के एक्स नॉट कितना है, 7 पाई। तो 7 पाई एंगल बनाते हुए पहले वाले वेक्टर से, पहले वाले फेजर से आप ये दूसरा वाला फेजर ड्रॉ करने वाले हैं। तो यहां से 7 पाई एंगल बनाते हुए 5 मिलीमीटर का मुझे एक फेजर ड्रॉ करना है। तो 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई, 7 पाई। तो यहां से मैं एक दूसरा फेजर बनाऊंगा जिसका लेंथ 5 मिलीमीटर है और ये एंगल दोनों के बीच का कितना है, 7 पाई के बराबर। समझ गए 7 पाई कैसे है? यहां से 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई और ये 7 पाई, 7 पाई इनके बीच का एंगल है, इसका मतलब कह सकते हैं पाई एंगल है। अब इन दोनों फेजर्स का रिजल्टेंट या दोनों वेक्टर्स का रिजल्टेंट कितना आ जाएगा आपके पास? आपके पास रिजल्टेंट आ जाएगा फाइव, uh, twelve minus five seven millimetre. तो यही हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। और आप इसको और ऐसे सीख सकते हैं। मान लीजिए आपके पास कुछ ऐसी इक्वेशन है y is equals to a sine a one sine omega t minus k x, और दूसरी वेव आपके पास है y two is equals to a one a two sine omega t minus k x plus phi. तो ए वन लेंथ का एक आप एक फेजर बनाएंगे और एक ए टू लेंथ का फेजर बनाएंगे जो फाई एंगल बनाता है। ये ए टू है, ये ए वन है, ये एंगल है फाई, और इनका रिजल्टेंट आपको लेना होगा। रिजल्टेंट लेने का फॉर्मूला क्या होता है? दो वेक्टर्स जिनके मैग्नीट्यूड ए वन ए टू है, एंगल थीटा है उनके बीच में, so A one square plus A two square plus two A one A two cos theta का अंडर रूट इनका रिजल्टेंट होने वाला है। तो रिजल्टेंट वेव जो इन दोनों की सुपरपोजिशन से मिलने वाली है उसका रिजल्टेंट होगा ये ए रिजल्टेंट, ठीक है। और ये फॉर्मूला वहीं से आता है, ये फॉर्मूला यहीं से आता है, यहीं से आता है फॉर्मूला, ठीक है। तो एक कॉन्सेप्ट याद रखें, फेजर की सहायता से कोशिश करें हम सवाल को कर पाए, इससे आपको टाइम कम लगेगा। ओके, तो काफी सारे सवाल इस, इस पे बेस्ड आते हैं। आगे भी आपको बहुत सारे सवाल मिलेंगे जो बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हैं। डायरेक्ट आपको ए वन और ए टू दे रखे हैं, आपको फेज का डिफरेंस निकालना होता है किसी तरीके से और आपको ये फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी होती है, ऐसे फेजर बना के सॉल्व करना होता है।
Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और physics टीचर। बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। unacademy पे टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है सेवंथ ऑफ अक्टूबर से, जो कि सेवंथ ऑफ अक्टूबर से लेके ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगी। डेली टेस्ट होगा सिक्स थर्टी से लेके सेवन पी एम तक, ठीक है ना। और ये टेस्ट जो लोग अपना आई आई टी जेई का एग्जाम टू जीरो टू टू में देना चाहते हैं, यानी कि ड्रॉपर्स और ट्वेल्थ के बच्चे टू जीरो टू थ्री में देंगे, इलेवेंथ के बच्चे, और जो टू जीरो टू फोर में देंगे यानी कि टेंथ के स्टूडेंट, उनके लिए प्लान की गई है, ठीक है बच्चों। डेली टेस्ट होगा, डेली रिजल्ट आएगा उसी टाइम, और डेली अवार्ड्स है इसमें। अगर रैंक वन आती है आपकी तो आपको पांच हजार रुपए का अमेज़न का वाउचर, टू टू सिक्स को थ्री थाउजेंड, सेवन टू ट्वेंटी को टू थाउजेंड, ठीक है ना। और बच्चों आप अगर विनर हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट का स्कॉलरशिप भी मिलेगा अगर आपकी रैंक वन से लेके फिफ्टी तक आती है, अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो तो, ठीक है ना। तो बच्चों बहुत ही अच्छा मौका है, जल्दी से जल्दी इसमें एनरोल कर लीजिए। और NKC sir live, NKC sir live code डालना ना भूले, ठीक है बच्चों। चलिए बेस्ट ऑफ लक।
अब बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की तरफ। सवाल जो है इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त के, ये भी ट्वेंटी सिक्स्थ अगस्त में आया था इवनिंग शिफ्ट में, ये भी इवनिंग शिफ्ट में है। सवाल आपसे कहता है कि acceleration due to gravity is found up to accuracy of four percent on a planet. यानी किसी प्लेनेट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को जब मेजर किया जाता है तो मेजर करने में जो भी हमारा प्रोसेस रहा है उस प्रोसेस की वजह से चार परसेंट का मैक्सिमम एरर उसमें हो सकता है, ठीक है। तो चार परसेंट का एरर प्लस माइनस हो सकता है। जैसे मान लीजिए एक्सेलरेशन की वैल्यू आपने पाई है, अ, सौ आपको मिला है, कोई सौ पर्टिकुलर यूनिट में आपको वैल्यू मिली है acceleration due to gravity on an imaginary planet, तो उसमें चार परसेंट का एरर, मैक्सिमम एरर जो है, इसका मतलब ये हुआ कि एक्चुअल वैल्यू सौ से एक सौ चार हो सकती है या छियानवे हो सकती है, तो एक्चुअल वैल्यू छियानवे से एक सौ चार के बीच में कुछ भी हो सकती है। तो इसका मतलब, इस बात का मतलब ये हुआ कि फोर परसेंट मैक्सिमम एरर वहां पर है। तो ऐसे ही उस प्लेनेट में जी की वैल्यू मेजर करने में चार परसेंट का एरर है। इस बात को ऐसे भी लिख सकते हैं कि delta G by G into hundred. तो ये सवाल जो है एरर एंड मेजरमेंट से पूछा गया है, लेकिन क्योंकि इसमें इन्वॉल्व है, अ, कॉन्सेप्ट एस एच एम के, तो हम इसे इस वाले चैप्टर में मान रहे हैं। So delta G by G is four percent. The energy supplied to a simple pendulum to known mass m to undertake oscillations of time period t is being estimated. तो एक सिंपल पेंडुलम जिसका मास m है, टाइम पीरियड t है, उसको जो एनर्जी दी जाती है जिससे वो अपना ऑसिलेशन स्टार्ट कर सके, उस एनर्जी की वैल्यू को हम एस्टिमेट करना चाहते हैं, उसको देखना चाहते हैं कि कितना उसमें एरर आ सकता है।
टाइम पीरियड का जो मेजरमेंट है उसमें तीन परसेंट का एरर है। टाइम पीरियड में जो मेजरमेंट है उसमें एरर जो है वो कितना दिया है आपको, तीन परसेंट के बराबर। तो आप बताइए कि जो एनर्जी के मेजरमेंट में जो एरर होगा वो बताइए कितना होगा। तो पहले बात कर लेते हैं एनर्जी की। एनर्जी तो यहाँ पे हमारे पास एक सिंपल पेंडुलम है जिसका मास m है, और मैं मान लेता हूं कि इसको थीटा एंगल पहले डिस्प्लेस किया गया होगा, इसको यहां से धक्का देके ऐसे ले गए होंगे और यहां से इसको रिलीज किया होगा, तब जाके अपना मोशन, अपना ऑसिलेटरी मोशन जो है ये परफॉर्म कर रहा होगा। तो यहां से यहां ले जाने में कितना एनर्जी मुझे देना होगा ये हम बता सकते हैं कि यदि हम स्लोली स्लोली बात करें कि मिनिमम एनर्जी की बात करें तो यहां से यहां के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी का चेंज है, पोटेंशियल एनर्जी जो गेन किया है इसने, उस पोटेंशियल एनर्जी गेन के बराबर हमने एनर्जी इसको दिया होगा। देखिए भैया यहां से यहां जाएगा तो इसका पोटेंशियल एनर्जी बढ़ा होगा, और कैसे बढ़ गया, क्योंकि हमने अपना एनर्जी कुछ इसको दे दिया है। सो हमने हमारे द्वारा दिया जाने वाला जो एनर्जी है वो किसके बराबर है, गेन इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर। ये एंगल यदि थीटा है तो ये आ जाएगा आपके पास एल कॉस थीटा, ये आ जाएगा आपके पास L into one minus cos theta. तो यहां से आपको मिल जाता है M G L one minus cos theta. और हम ये बात जानते हैं कि एस एच एम को यदि करता है तो एंगल जो है बहुत ज्यादा छोटा होता है, थीटा जो है काफी ज्यादा स्मॉल होता है। तो वन माइनस कॉस थीटा को पहले लिखेंगे two sine square theta by two, तो आपको मिलेगा M G L, M G L, और ये मिलेगा आपको two times sine square theta by two. अब यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन ले लेंगे, थीटा जो है काफी स्मॉल है क्योंकि तभी ये सिंपल हार्मोनिक मोशन करता है। तो ये आपको मिल जाएगा E is equal to, यहाँ टू से साइन स्क्वायर को हटा दीजिए, थीटा स्क्वायर बाय फोर आपको मिल जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा है तो ये आपको मिल जाएगा थीटा बाय फोर, तो आपको मिल जाता है M G L, M G L theta square by two. ये एनर्जी मिल जाती है आपको, जो एनर्जी आपने दी होगी छोटा सा एंगल थीटा डिस्प्लेस करने में। अब क्या कर सकते हैं, हमारे पास यहाँ M G L theta square by two है, यहाँ पे टाइम पीरियड नहीं है, तो मैं टाइम पीरियड की वैल्यू यहाँ पे इंट्रोड्यूस करने वाला हूं। कैसे, हम जानते हैं टाइम पीरियड सिंपल पेंडुलम का होता है two pi under root of L by G. तो यहाँ से मैं टाइम पीरियड इंट्रोड्यूस कैसे करूंगा, और मुझे लेंथ के बारे में कुछ नहीं पता है कि लेंथ में कितना एरर है, तो मैं एल की जगह रिप्लेस कर दूंगा यहाँ पे टी को। तो यहाँ से आपको मिल जाता है T square into G divided by four pi square is equal to L. तो लेंथ की वैल्यू को आप यहाँ रख दीजिए तो आपको एनर्जी जो आपने दी है वो मिल जाती है E is equal to M G into theta square by two, theta square by two into L, L is G T square divided by four pi square. तो यहां से आपको एनर्जी मिल जाता है जो आपने दी है M G square T square theta square divided by eight pi square. ठीक है, ये रिजल्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। अब बात करते हैं कि यदि एरर मुझे निकालना है इसमें तो या तो आप फर्स्ट प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप चाहें तो एल एन लेके डिफरेंशिएट कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो एल एन ले लेता हूं मैं इस बार, L N E is equal to L N M plus two times L N G plus two times L N T plus two times L N theta, और यहाँ पे मिल जाएगा minus of L N of eight pi square. अब इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे कोई भी एक वेरिएबल लेके, तो D E by E is equal to D M by M, D M by M plus two times D G by G plus two times D T by T plus two times D theta by theta minus zero. तो भाई थीटा में कोई भी एरर नहीं है, थीटा को मेजर करने में कोई भी एरर नहीं है, तो इसे आप हटा सकते हैं। मास को मेजरमेंट करने में कोई भी एरर नहीं है, तो यहाँ पे डी ई बाई ई जो है आ जाएगा two times D G by G into two times D T by T. तो यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा percentage error in measurement of energy is equal to two times percentage error in measurement of G into two times percentage error या percentage error in measurement of time period. तो यहाँ से आपको मिल जाता है आंसर टू टाइम्स जी को मेजर करने में जो एरर है कितना दिया है आपको फोर परसेंट के बराबर है, so two into four plus two into time period में मेजरमेंट में एरर है आपके पास थ्री, तो चार दूनी आठ, तीन दूनी छह, फोर्टीन परसेंट आपको आंसर मिल जाता है। तो फोर्टीन परसेंट मैक्सिमम एरर आ सकता है जो एनर्जी आपने दी है उसके मेजरमेंट में, ठीक है। तो हमारा आंसर जो है आ जाता है आपके पास फोर्टीन के बराबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल हमारे पास है कुछ ऐसा, two simple harmonic motions are represented by this equation, x1 is equals to this and x2 is equals to this. The amplitude of second motion is फलाना times the amplitude in the first motion. तो मैं मान लेता हूं कि आंसर जो है हमारा x है, कि amplitude of second motion is x times the amplitude in first motion. तो मुझे यहां इस, इस SHM का एम्पलीट्यूड निकालना है, कितना होगा। एम्पलीट्यूड निकालने के लिए मुझे a sin omega t plus phi की फॉर्म में इस इक्वेशन को लिखना होगा। ये ऑलरेडी इस फॉर्म में लिखी हुई है a sin omega t plus phi की फॉर्म में, जो एक जनरल इक्वेशन है SHM की। तो इसे जनरल इक्वेशन ऑफ SHM में लिखना होगा मुझे। तो मैं क्या कर सकता हूं, यहाँ पे वन बाई रूट टू से मल्टीप्लाई और वन बाई रूट टू से मल्टीप्लाई यहाँ कर देता हूं और यहाँ रूट टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं। आपने पढ़ा होगा ट्रिग्नोमेट्री में ऐसे बहुत सारे मैनिपुलेशन। मैं इसे साइन ए प्लस बी में बनाना चाहता हूँ, तो आपको एक्स टू की वैल्यू मिल जाती है फाइव अंडर रूट ऑफ टू। मैंने बाहर अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया और अंदर अंडर रूट टू से डिवाइड कर दिया। So one by root two sine of two pi t plus one by root two cos of two pi t. ठीक है, कोई दिक्कत इसमें नहीं। यहाँ पे मैंने रूट टू से मल्टीप्लाई किया है, रूट टू से डिवाइड कर दिया है। यदि आप इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो रूट टू से रूट टू चला जाएगा, रूट टू से रूट टू चला जाएगा, तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन पहले था वही बचने वाला है। तो हमने कोई भी चेंज कायदे से यहाँ पे नहीं किया है, बस हमने इसकी शक्ल बदली है, अंदर से ये अभी भी वही है, सेम कैरेक्टर है।
फाइव इंटू टू इसको टेन में लिख सकता हूं। ये साइन टू पाई टी इसको पहले लिख दूं साइन टू पाई टी, और इसको लिख सकता हूं मैं वन बाई रूट टू को कॉस पाई बाय फोर, और मैं इसको लिख सकता हूं sine A cos B plus cos A sine B cos two pi t, और इसको लिख सकता हूं साइन पाई बाय फोर। तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा sine A cos B plus cos A sine B, it is equals to sine A plus B, तो मिल जाएगा आपको sine of two pi t plus pi by four, और यहाँ पे कितना है आपके पास टेन। तो ये इक्वेशन आपको मिल चुकी है। X two is equals to ten into sine two pi t plus pi by four, और ये है five sine two pi t plus pi by four, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी सेम है, एक बार और चेक कर लें कि कहीं कोई गलती तो नहीं की हमने, कोई गलत तरीके से इसको मिला तो नहीं दिया है। फ्रीक्वेंसी सेम है तो इसका एम्पलीट्यूड, अच्छा हमसे सिर्फ एम्पलीट्यूड ही पूछा है, ठीक है, तो इसका एम्पलीट्यूड है दस, इसका एम्पलीट्यूड है पांच, तो मैं लिख सकता हूं कि सेकंड वाले एस एच एम का जो एम्पलीट्यूड है is x times amplitude of first motion. तो यहां से x की वैल्यू जो है आपको मिल जाती है दो के बराबर, यानी कि दो गुना है इसका एम्पलीट्यूड कंपेयर टू this. Answer हमारा कितना आ जाएगा, टू के बराबर, टू हमारा आंसर है। अगला सवाल हमारे पास है जो JEE MAIN की मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त में। अच्छा एक चीज देखें, यदि आप इवनिंग शिफ्ट की बात करें, इवनिंग शिफ्ट में एक सवाल ये है और दूसरा सवाल ये है और तीसरा सवाल ये है। तीसरा सवाल, सिर्फ तीन सवाल जो हैं पूछे गए हैं SHM & Waves से, साउंड वेव, स्ट्रिंग वेव्स, और यहाँ पे हमने आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी यहाँ पे इंक्लूड कर लिया है। तो इनसे टोटल मिला के तीन सवाल छब्बीस अगस्त की इवनिंग शिफ्ट में पूछे गए थे। आगे सवाल को करते हैं सॉल्व जो मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था। Electric field in the plane electromagnetic wave is given by this. तो ये ई वेक्टर है, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, इज इक्वल्स टू मैग्नीट्यूड यानी amplitude of electric field into cos of k into x minus omega into t, और यहाँ पे है volt per metre j cap direction में। If this wave falls normally on a perfectly reflecting surface of an area hundred centimeter square, and if the radiation pressure exerted by electromagnetic wave on the surface during a ten minute exposure is this, find the value of x. तो यहाँ एक बात आपको याद रखनी है कि यदि कोई परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और कोई नॉर्मली आके इंसिडेंट होती है वेव, तो टकरा के वापस चले जाने वाली है। तो रेडिएशन प्रेशर, चाहे तो आप फॉर्मूला तुरंत डिराइव कर सकते हैं और कन्वीनियंट ये रहेगा कि आप याद रखें। तो रेडिएशन प्रेशर का फॉर्मूला जो हमें मिलता है वो आता है टू आई बाय सी के बराबर। ये रेडिएशन प्रेशर ये एक्सर्ट करती है लाइट इस सरफेस के ऊपर।
और इंटेंसिटी की जो वैल्यू है उसे आप लिख सकते हैं टू बाय सी, तो है ही। इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है half epsilon naught E naught square into C, या इसे मैग्नेटिक फील्ड की फॉर्म में भी लिखा जा सकता था, लेकिन हमें यहाँ पे ई नॉट दिया है तो मैंने यहाँ पे ई नॉट की टर्म्स में इंटेंसिटी का फॉर्मूला लिखा है। ये रेडिएशन प्रेशर की वैल्यू है। तो यहाँ एक सी से एक सी कैंसिल आउट हो जाता है, टू से टू कैंसिल आउट हो जाता है, रेडिएशन प्रेशर आपको मिल जाता है epsilon naught E naught square के बराबर। एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू है 8.85 into ten to the power minus twelve होती है, और ई नॉट का स्क्वायर, ई नॉट का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की जो मैक्सिमम वैल्यू है, इलेक्ट्रिक फील्ड की maximum value that is electric field का एम्पलीट्यूड दैट इज 200, सो 200 का स्क्वायर विच इज 40000। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कीजिए, 1 2 3 4, ये आ गया आपके पास माइनस एट, सो फोर इंटू एट पॉइंट एट फाइव आपको करना है। चार पंजे बीस, जीरो दो, बत्तीस चौंतीस चार, तीन बत्तीस तीन पैंतीस, सो थ्री फाइव फोर जीरो, दो जी, दो के बाद आपको डेसिमल लगाना है into ten to the power minus eight. तो हमें पूछा गया है x upon ten to the power nine या ten to the power minus nine के टर्म्स में आपको आंसर देना है। तो एक जीरो और बढ़ा दीजिए, three fifty four into ten to the power minus nine, तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा 354 के बराबर। आंसर विल बी 354। सवाल हमारे पास है कुछ ऐसा, सवाल कहता है कि source and detector move away from each other in absence of wind, absence of wind, wind नहीं है, with a speed of 20 metre per second with respect to the ground, दोनों ही 20 मीटर पर सेकंड ग्राउंड के रेस्पेक्ट में एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं। If the detector detects a frequency of 1800 hertz of the sound coming from the source, then the original frequency of the source considering speed of sound in the air is 340 will be equal to. तो एक बहुत ही ज्यादा आसान सवाल यहाँ पे पूछा गया है। एक हमारे पास डिटेक्टर है, डिटेक्टर का मतलब ये सोर्स को लिसनर है ये बेसिकली। तो मैं यहाँ पे कान बना देता हूँ, इसके कान है बड़े-बड़े जिनसे ये सुनता है, और ये भाग रहा है 20 मीटर पर सेकेंड से। जो सोर्स है वो सोर्स भी भाग रहा है। सोर्स के सर पे मैंने ट्यूनिंग फॉर्क लगा दी है जिससे पता रहेगा कि यार ये सोर्स है। सोर्स भी इससे दूर भाग रहा है 20 मीटर पर सेकंड ग्राउंड के रेस्पेक्ट। एक बार आप हमेशा JEE MAIN के पेपर्स में आप दे रहे होंगे जब, तो ये हमेशा ध्यान रखें कि एक बार पढ़ लें कि किसके रेस्पेक्ट में दी हुई है। कभी-कभी ये क्या करते हैं कि ये किसी ना किसी दोनों के रिलेटिव जो है वेलोसिटी आपको दे दी जाए तो उसमें आपका सवाल गलत होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो आप हमेशा ये इंश्योर करें कि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी दी है या नहीं दी है। तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में 20 मीटर पर सेकंड से 20 मीटर पर सेकंड से ये। अब जो इसको फ्रीक्वेंसी सुनाई देती है वो फ्रीक्वेंसी अपेरेंट फ्रीक्वेंसी उसे मैं कह सकता हूं। सोर्स से निकलने वाली फ्रीक्वेंसी जो लिसनर को सुनाई देती है दैट इज इक्वल्स टू 1800 हर्ट्ज। तो हमसे पूछा गया है कि ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी बताइए कितना हो। तो मैं डॉपलर वाला फॉर्मूला यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा that F dash is equal to F naught साउंड का velocity plus plus minus velocity of observer, sound का velocity plus minus velocity of source. अब ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं पहले वाले लेक्चर्स में, थ्योरी वाले लेक्चर्स में, कि V naught और वीएस का साइन जो है यहाँ पे क्या आता है। यदि आपने अभी तक नहीं देखी है वो वीडियो तो आप चेक कर सकते हैं JEE MAIN का जो क्रैश कोर्स है, JEE MAIN क्रैश कोर्स 2021 में का जो प्लेलिस्ट बना हुआ है चैनल पे, उसमें आप जाके देखिए डॉपलर इफेक्ट वाली एक प्रॉपर सीरीज बनाई है। उसमें जितने भी सवाल आते हैं JEE MAIN में डॉपलर इफेक्ट से रिलेटेड, वो सारे सवाल वहां पे करवाए हैं और थ्योरी अच्छे से समझाई गई है कि कैसे हम ये निशान जो है चूज करते हैं। तो आप जरूर चेकआउट कीजिए वीडियो। प्लेलिस्ट सेक्शन में JEE MAIN 2021 क्रैश कोर्स होगा, वो आप प्लेलिस्ट देखना और सबसे लास्ट में दी हुई है ये डॉपलर इफेक्ट वाला पूरा वीडियोस है, लेक्चर सीरीज है, चार पांच लेक्चर्स हैं इसमें। तो एफ डैश जो है 1800 है, ये आपके पास एफ नॉट है जो निकालना है 340। ऑब्जर्वर दूर जा रहा है, फ्रीक्वेंसी को कम करने की कोशिश कर रहा है, सोर्स भी दूर जा रहा है, सो 340 प्लस 20, तो यहां से आपको एफ नॉट की जो वैल्यू मिल जाती है is equal to 1800 into 360 divided by 320। Zero से जीरो गया, चार से गया आठ बार, चार अट्ठे बत्तीस, चार नाम छत्तीस, और ये आठ से चार से उड़ा दीजिए इसको, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, बचा दो, पाँच, साढ़े चार सौ, ये बन गया आपके पास 225। तो ये बन जाएगा आपके पास नौ पैंतीस पाँच तीन अठारह तीन इक्कीस एक दो अठारह और दो बीस। तो ये आपको एक सेकेंड थोड़ा सा दोबारा चेक करें इसको, 225 इंटू नाइन यदि करेंगे तो आपको मिलता है 2250, और 2250 में से मैं 225 माइनस कर देता हूं तो आपको मिल जाएगा 2025 के बराबर। तो हमारा आंसर जो है 2025 आपको मिल जाएगा हर्ट्ज में। ठीक है, एक चीज और, हमेशा एक फिल्टर जरूर रखें अपने पास, एक लास्ट में आंसर को वेरीफाई करने का तरीका आपके पास होना चाहिए मैक्सिमम सवालों का। तो क्योंकि ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी, ये ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी एफ नॉट है और ये दूर जा रहे हैं एक दूसरे से, इसका मतलब जो फ्रीक्वेंसी इसको सुनाई दी है वो कम होनी चाहिए। तो एफ नॉट का हमारा आंसर जो है 1800 से ज्यादा ही आएगा, ये हमें एक बार इंश्योर करना है, जिससे कहीं कोई गलती हुई हो तो पता चल जाएगी, है ना। तो 2025 is definitely greater than 1800, that means हमारा आंसर सही हो सकता है। पेपर में तो पता नहीं ना आंसर क्या होता है, तो ऐसा जरूर आप चेक करें कि डेटा देख के हाँ यार सही बात है, इससे ज्यादा आ रही है तो ठीक हो सकता है हमारा आंसर। सवाल आपसे कहता है two travelling waves produce an standing wave. Standing wave का इक्वेशन है this, the node closest to the origin in the region x greater than 0 will be at x is equal to this. तो हमें नोड पहचानना है कि नोड कहां पर होगा, सबसे पास वाला नोड कहां पर होगा।
तो सबसे पहले तो आप x is equal to zero को चेक कीजिए कि x is equal to zero पर नोड बन रहा है या एंटी नोड बन रहा है, क्योंकि यदि मैं वेव का डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो डायग्राम कुछ ऐसा मिलेगा या फिर डायग्राम हमें ऐसा मिलेगा, कुछ ऐसा, ठीक है। तो ये हमें इंश्योर करना है कि यहाँ x is equal to zero पर एंटी नोड है या x is equal to zero पर नोड है। तरीका ये है कि ये वाला जो पार्ट है ये होता है हमारे पास एम्पलीट्यूड, ये एम्पलीट्यूड होता है, है ना, और ये बताता है कि एम्पलीट्यूड कितना है उस पर्टिकुलर पॉइंट पर। तो x की वैल्यू जीरो यहाँ पे रखेंगे तो ये cos जीरो बन जाएगा वन, यानी कि वन मिलीमीटर आपको मिलने वाला है। तो y की वैल्यू वन मिलीमीटर मिलती है आपको, which is the maximum value of y। तो इसका मतलब यहाँ पर एंटी नोड है, इसका मतलब ये वाला ग्राफ सही है। तो इसके सबसे नजदीक वाला जो नोड है वो यहाँ से कितनी डिस्टेंस पर होगा, लैम्डा बाय फोर डिस्टेंस पे होगा। तो हमारा आंसर जो है लैम्डा बाय फोर होना चाहिए। लैम्डा को लिख सकता हूं मैं two pi by k, so two pi by k into four, दो से गए चार बार, दो से गए दो बार, सो हमारा आंसर होगा पाई बाय टू के। पाई की जो वैल्यू है पाई है, टू के, के हमारे पास क्या है, x का कोफिशिएंट विच इज 1.57, 1.57 मतलब pi by two, so pi by two यहाँ पे लिख देंगे। पाई से पाई गया, दो से दो गया, आपको मिल जाता है वन सेंटीमीटर आंसर। तो x is equal to one पे आपको मिलने वाला है सबसे नजदीक वाला नोड। यदि मान लीजिए यहाँ पे साइन लिखा होता, यहाँ पे साइन लिखा होता और x की वैल्यू जीरो पुट करते तो ये जीरो आ जाता आपके पास। इसका मतलब x is equal to zero पे नोड होता और x equal to zero पे नोड है तो सबसे नजदीक वाला नोड यहां पर होता लैम्डा बाई टू डिस्टेंस पर। ये x बराबर जीरो है, so this will be x is equal to lambda by two, ये होता तब यदि यहाँ पे साइन लिखा होता स्टार्टिंग में, साइन 1.57 सेंटीमीटर इनवर्स x, ठीक है, समझ गए। तो आंसर हमारा कितना आ जाएगा, वन सेंटीमीटर के बराबर, आंसर विल बी वन। सवाल हमारे पास है ऐसा, twenty seventh of August evening shift में पूछा गया था, the light waves from the coherent sources have intensity बराबर आई नॉट के बराबर इंटेंसिटी है। In interference pattern the intensity of light at minima is zero, सही बात है, आना भी चाहिए। What will be the intensity of light at maxima? तो मिनिमा पर आई नॉट के बराबर इंटेंसिटी है, तो मैक्सिमा पर जो है फोर आई नॉट के बराबर इंटेंसिटी होने वाली है। इसका मतलब डी ऑप्शन आप टिक कर सकते हैं, चाहे फॉर्मूला लगा सकते हैं कि under root of I naught plus under root of I naught का स्क्वायर, ये होती है मैक्सिमम इंटेंसिटी का फॉर्मूला। तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, root two I, root I naught, root I naught, two times under root of I naught का स्क्वायर, तो मिल जाएगा आपके पास फोर आई नॉट, ठीक है, फोर आई नॉट।